हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel study with three four seven में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे भारतीय samvidhan के bhag 3 को। तो हम देखते हैं samvidhan, samvidhan के bhag 3 जिसमें मौलिक अधिकार हैं। bhag 3 मौलिक अधिकार, जिसे मूल अधिकार कहते हैं, मौलिक अधिकार अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक है। तो हम पिछली वाली वीडियो में मौलिक अधिकार के बारे में और मौलिक अधिकार कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ से लिया गया था, इसके बारे में देखा था। और इसमें देखे थे हम मौलिक अधिकार कितने प्रकार के हैं, तो उसमें से हम समानता के अधिकार को पढ़ लिए थे। आज हम स्वतंत्रता के अधिकार को पढ़ेंगे। स्वतंत्रता के अधिकार, हमें कितनी प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है, जो है अनुच्छेद 19 से 22 तक, अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक। तो अब हम देखेंगे स्वतंत्रता के अधिकार कि हमें कितनी प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। तो हम पहले, अ, अनुच्छेद 19 को देखते हैं। इसमें अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 19, तो अनुच्छेद 19 में हमें 6 प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। मूल samvidhan में हमें 7 प्रकार की स्वतंत्रता थी, लेकिन वर्तमान में हमें 6 प्रकार की स्वतंत्रता है। इसमें भी हमें संपत्ति के अधिकार को दिया गया था 7 प्रकार की स्वतंत्रता, लेकिन संपत्ति के अधिकार को अब हटा दिया गया है। तो हम 6 प्रकार की स्वतंत्रता इसमें पढ़ेंगे। 6 प्रकार की स्वतंत्रता, और पहला है इसमें अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता, मतलब आपने अभिव्यक्त, अभिव्यक्ति या अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता। ये पहला है कि अपने आप, आ, वाक्य को आप अभिव्यक्त कर सकते हैं। Freedom of speech and expression, आप किसी चीज़ को एक्सप्रेस कर सकते, एक्सप्रेस कर सकते हैं, ये है अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता। इसके तहत हम जैसे मीडिया होती है, ये अभिव्यक्त स्वतंत्रता के आधार पर वो लोग नेता से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये इसमें प्रेस आ जाता है, ये हो गया प्रेस। ध्वजा फहराने की स्वतंत्रता हमें है कि हम अपने पसंद का ध्वजा फहरा सकते हैं, ध्वजा फहराने की स्वतंत्रता।
ये है ध्वजा फहराने की स्वतंत्रता। और इसमें हमें बोला गया है कि पुतला जलाने की स्वतंत्रता। अभी कभी आप देखते होंगे क्या क्या नाम है, आंदोलनों में पुतला जलाया जाता है किसी बात को अभिव्यक्त करने के लिए, पुतला जलाने की स्वतंत्रता, पुतला जलाने की स्वतंत्रता है। और इसमें हमें प्रदर्शन करने की भी स्वतंत्रता होती है। अगर किसी चीज़ को आप सरकार से मनवाना चाहते हैं, सरकार नहीं मान सकती है, तो आप प्रदर्शन कर सकते हैं। प्रदर्शन, जिसे हम धरना प्रदर्शन कहते हैं, प्रदर्शन करने की स्वतंत्रता है। और प्रदर्शन या धरना बोल सकते हैं, प्रदर्शन और धरना करने की स्वतंत्रता है। और सूचना प्राप्त करने के लिए अभिव्यक्ति अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता के तहत ही हमें सूचना प्राप्त करने की स्वतंत्रता है। अगर किसी चीज़ की हम सूचना चाहते हैं, सरकारी कार्यालय से जाके उसकी सूचना प्राप्त कर सकते हैं, हैं जिसे आर टी आई कहा गया, आर टी आई, सूचना प्राप्त करने की स्वतंत्रता हमें है। ये हम देखें इसमें से पहला प्रकार जो अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता है कि आप धरना कर सकते हैं, पुतला जला सकते हैं, प्रदर्शन या प्रेस, जैसे आप सवाल जवाब नेता मंत्री से पूछते हैं, ये अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता के तहत ही इससे पूछा जाता है। अब दूसरा हम इसमें देखेंगे सभा करने की स्वतंत्रता है, मतलब आप सभा कर सकते हैं, सभा करने की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता ये है कि आप अपने मन पसंदीदा सभा कर सकते हैं, लेकिन सभा देश विरोधी गतिविधियों को उसमें ना हो तो आप सभा कर सकते हैं। ये आप आपको स्वतंत्रता दी गई, जिसे कहते हैं freedom of meeting and assembly, freedom of meeting and and assembly, ये हो गया सभा करने की स्वतंत्रता। ये अनुच्छेद उन्नीस के दूसरे में है, सभा करने की स्वतंत्रता, आप सभा कर सकते हैं। उसके बाद है सभा कर लिए तो आप संगठन, संगठन बनाने की स्वतंत्रता है, संगठन बनाने की स्वतंत्रता, बनाने की स्वतंत्रता। तीसरा है कि आप संगठन बना सकते हैं और इसी के तहत राजनीतिक पार्टियां भी बनती हैं, संगठन बनाने की स्वतंत्रता। ये कि हम स्वतंत्र हैं, हम अपने मनपसंद का संगठन बना सकते हैं, बस वो देश, देश की अखंडता, अखंड, देश की अखंडता को प्रभावित ना करे और देश विरोधी ना हो तो आप संगठन बना सकते हैं कोई भी, बस वो देश की अखंडता को ना तोड़े, ये संगठन बनाने की स्वतंत्रता है, अनुच्छेद उन्नीस के तीसरे में कहा गया है। चौथा कहा गया संचार करने की स्वतंत्रता, मतलब संचारण करने की स्वतंत्रता, संचारण करने की स्वतंत्रता, जिसे हम कहते हैं फ्रीडम ऑफ मूव, और इसी को हम भ्रमण करने की स्वतंत्रता भी कहते हैं। भ्रमण, कि आप चारों ओर घूम सकते हैं, आप इसके लिए स्वतंत्र है, आपको कोई भी नहीं रोक सकता कि आप भारत के, मतलब मान लीजिए भारत के किसी भी क्षेत्र में आप घूम सकते हैं। अनुच्छेद 19 के चौथे के तहत जो है ये संचारण करने की या भ्रमण करने की स्वतंत्रता आपको दी गई है। उसके बाद इसमें पांचवा जो है निवास करने की स्वतंत्रता, आप भारत के किसी भी क्षेत्र में निवास कर सकते हैं। निवास करने की स्वतंत्रता, निवास करने की स्वतंत्रता जिसे हम फ्रीडम ऑफ राइट कहते हैं कि आप भारत के किसी भी क्षेत्र में आप बसना चाहते हैं, कोई मनपसंद आ गया किसी भी शहर में आप बस सकते हैं, उसके लिए आप स्वतंत्र हैं। और उसके बाद पा-, हम पांचवा देख लिए, अब छठवां देखेंगे जिसमें कहा गया है व्यापार करने की स्वतंत्रता, कि आप भारत अगर मान लीजिए आप पाँच के तहत कहीं बस गए तो वहाँ किसी भी क्षेत्र में आप बस गए और वहाँ अगर आप चाहते हैं कि व्यापार करना तो आप व्यापार कर सकते हैं भारत के किसी भी क्षेत्र में। ये हो गया अनुच्छेद उन्नीस। उन्नीस में हम पहले देखें कि अनु-, उन्नीस के तहत हमें छः प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता, जिसे आप किसी भी बातों को अभिव्यक्त कर सकते हैं, जैसे प्रेस, प्रेस मतलब मीडिया के तहत ध्वजा फहरा के कोई भी झंडा दिखा के आप अपनी बातों को व्यक्त कर सकते हैं, पुतला जला, पुतला जला के प्रदर्शन या धरना कर सकते हैं और आरटीआई प्रदर्शन। ये अनुच्छेद 19 के अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता के तहत आप इतना काम कर सकते हैं। उसके बाद है सभा करने की स्वतंत्रता, आप सभा कर सकते हैं। संगठन बनाने की स्वतंत्रता है कि आप अपना कोई भी संगठन बना सकते हैं। संचार करने की, संचारण और भ्रमण करने की स्वतंत्रता कि आप भारत के किसी भी ह-, अ, भारत में आप भ्रमण कर सकते हैं, मतलब घूम सकते हैं। ये है अनुच्छेद 19 के चौथे में कहा गया। और पांचवें में कहा गया कि आप भारत के किसी भी क्षेत्र में निवास कर सकते हैं, ये आपको स्वतंत्रता दी गई। और छठवां है व्यापार करने की स्वतंत्रता, ये हो गया। और ये हो गया अनुच्छेद 19। अब हम देखेंगे अनुच्छेद 20 को। अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 20 में है दोष सिद्ध। दोष सिद्ध मतलब आपको अगर दोषी ठहरा गया तो उसके लिए आपको संरक्षण प्राप्त है। दोषी सिद्ध, दोषी सिद्ध के संबंध, के संबंध में संरक्षण, के संबंध में संरक्षण, इसमें कहा गया कि अगर आपको सरकार ने, न्यायालय ने आपको दोषी करार कर दिया तो उसके लिए आपको संरक्षण दिया गया है, ये अनुच्छेद 19 के तहत है। और इसमें कहा गया है कि अगर मान लीजिए अप, कोई भी न्यायालय ने किसी व्यक्ति को दोषी करार कर दिया तो उसे दोषी करार करेगी, लेकिन सज़ा उसे उस समय के का, उस समय जिस समय वो अपराध किया होगा उसके लिए उसे दो, दोषी सिद्ध किया गया होगा और उसको सज़ा अपराध करने के समय पर दी जाएगी। ये इसमें कहा गया है, अपराध करने के समय के कानून पर उसे सज़ा दी जाएगी। अपराध, अपराध करने के समय के कानून पर, ना कि पहले कानून या बाद के कानून पे। जिस समय वो अपराध किया होगा उसी, उसी कानून के तहत उसे, उसे सज़ा दी जाएगी। ये अनुच्छेद 20 के तहत, मतलब आपको इसमें संरक्षण दिया गया। आप न्यायालय द्वारा दोषी करार हो गए और उसके बाद आपको इतना संरक्षण दिया गया है। न्यायालय नहीं है कि आपको पिछले कानून के तहत या बाद वाले कानून के तहत आपको सज़ा दे सकती ये है। और इसमें कहा गया है कि सज़ा एक गलती की एक सज़ा होगी, मतलब एक गलती की एक सज़ा होगी। ये नहीं है कि अगर आपने मान लीजिए आप, आप एक गलती की एक सज़ा, मतलब समझ लीजिए कि अगर आप एक गलती करेंगे तो आपको एक बार सज़ा होगी और सज़ा से आप बाहर आने के बाद अगर दूसरा व्यक्ति आप दूसरी गलती करेंगे तो आपको फिर सज़ा होगी, नहीं कि आप दो गलती किए हैं तो आपको एक सज़ा होगी। तो एक गलती अपराध मतलब ये है कि एक गलती की एक सज़ा होगी, अपराध एक अपराध की एक सज़ा, एक अपराध की एक सज़ा, ये है अनुच्छेद 20 के तहत कहा गया है, एक अपराध की एक सज़ा होगी। और इसमें ये भी कहा गया कि मतलब दोषी सिद्ध आपको करार कर दिया गया, लेकिन दोषी सिद्ध करार करने से पहले अगर पुलिस आपको खुद के विरुद्ध गवाही देने के लिए कहे, उसके लिए आप स्वतंत्र हैं, आप खुद के विरुद्ध गवाही नहीं दे सकते कि हमने गुनाह किया है, ऐसा आप नहीं कर सकते। खुद के, खुद के विरुद्ध गवाही, खुद के विरुद्ध गवाही नहीं दे सकते हैं, अनुच्छेद 20 के तहत कहा गया है। 20 में बस इतना है कि आप दोषी करार कर दिए गए हैं, उसके लिए आपको संरक्षण प्राप्त है। ये तीन तरीके से आपको संरक्षण प्राप्त किया, प्राप्त है। अब हम अनुच्छेद 19 देखेंगे। अनुच्छेद 21, इसमें कहा गया प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता।
जैसे life and life and personal liberty, इसे हम कह सकते हैं लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, मतलब प्राण मतलब लाइफ और दैहिक मतलब लिबर्टी। नहीं, इसमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है। और इसके तहत ये कहा गया है कि आप, आप मान लीजिए आप प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है कि आप अपने लिए स्वतंत्र है, लेकिन आप अगर मरना, इसमें ये कहा गया कि आपको जीने की, जीने की स्वतंत्रता दी गई है, जीने की स्वतंत्रता की स्वतंत्रता है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। लेकिन इसके तहत प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है, लेकिन आप मरने के लिए बाध्यकारी नहीं है कि प्राण आप दैहिक स्वतंत्रता है तो आप अपने लिए मर सकते हैं, मतलब सुसाइड नहीं कर सकते, ये प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के लिए है। ये इसमें कहा गया है कि आपको जीने की स्वतंत्रता है लेकिन मरने की स्वतंत्रता आपको नहीं है, ये कहा गया है इसमें। और इसमें कहा गया है कि एकांतवास मतलब ये प्राण जीने की स्वतंत्रता है, दैहिक मतलब ये मान लीजिए एकांतवास, एकांतवास करने की स्वतंत्रता, अगर आप एकांत रहना चाहते हैं तो रह सकते हैं, एकांतवास, एकांतवास के लिए आप स्वतंत्र हैं। आप चाहते हैं कि अगर आप अकेले रहना चाहते हैं तो आप रह सकते हैं, इसके लिए आप स्वतंत्र हैं, ये इसमें कहा गया है। एकांतवास की स्वतंत्रता या एकांतवास से आप विदेश की यात्रा करें, ये भी अनुच्छेद 21 के तहत आप कर सकते हैं। उसके बाद इसी में हमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, इसे हम बताएं आपको ना, life and personal liberty, personal liberty तो इसे बोला गया है निजता का अधिकार जोड़ा गया है, निजता का अधिकार मतलब प्राइवेसी, निजता के अधिकार। अगर आप, अगर आप चाहते हैं, मान लीजिए अपना पासवर्ड कोई व्यक्ति आपसे मांग रहा है तो निजता के अधिकार के तहत आप उसे नहीं दे सकते हैं, कोई भी व्यक्ति हो। पासवर्ड से ये उदाहरण सही रहेगा कि निजता का अधिकार यही है कि आप, आपकी प्राइवेसी मतलब कोई चीज़ अगर चाहते हैं आप किसी को नहीं बताना तो नहीं बता सकते हैं, निजता का अधिकार है। इक्कीस के ती-, तीसरे में कहा गया है। और इस, इसके बाद इसमें है, इसमें शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया है, शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, इस छियासवें संविधान संशोधन है, छियासवें संविधान संशोधन, संविधान संशोधन, इसमें कहा गया कि आप छः वर्ष से चौदह वर्ष के बच्चों को, से चौदह वर्ष के आयु को निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी, निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी, निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी। ये छियासीवें संविधान संशोधन छः वर्ष से चौदह वर्ष के चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार है। और इसे एक अप्रैल 2004 में, इसे देखिए छियासीवां संविधान संशोधन हुआ ये 2002 में, 2002 में संशोधन हो गया, ये लागू पूरे भारत में तब नहीं हुआ था। इसे एक अप्रैल एक अप्रैल 2004 में 2004 में इसे प्रभावी रूप से लागू कर दिया गया। शिक्षा के अधिकार को स्वतंत्रता के अधिकार में, मौलिक अधिकार में जोड़ा गया, जो अनुच्छेद 19 के तहत है। अब हम इतना देख लिए अनुच्छेद मौलिक अधिकार के स्वतंत्रता के अधिकार में अनुच्छेद 19 और 20, 21। एक बार इसको रिवीजन कर लीजिए। मान लीजिए बीस है, बीस में कहा गया दोषी सिद्ध के संबंध में संरक्षण, अगर आपको दोषी सिद्ध कर दिया गया है उसके विषय में आपको संरक्षण दिया जाएगा, ये इसके तहत कहा गया। अपराध करने के समय पे आपको कानून दी, कानूनी सज़ा दी जाएगी। उसके बाद एक अपराध की एक सज़ा होगी। खुद के विरुद्ध आप गवाही नहीं दे सकते। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, इसमें कहा गया जीने जीने की स्वतंत्रता है लेकिन आपको मरने की स्वतंत्रता नहीं है। एकांतवास की स्वतंत्रता, अगर आप एकांत में रहना चाहते हैं तो आप रह सकते हैं, एकांतवास की स्वतंत्रता है। निजता का अधिकार इसमें जोड़ा गया है जिसे प्राइवेसी कह सकते हैं आप। और उसके बाद शिक्षा का अधिकार छियासवें संविधान संशोधन 2002 के तहत कहा गया और लेकिन 1 अप्रैल 2004 को इसको लागू किया गया। ये है हम अनुच्छेद 21 तक देख लिए हैं। अब इसमें हमें अनुच्छेद 22 को देखना है। तो अब हम अनुच्छेद 20 तक, 21 तक देख लिए, अब हम अनुच्छेद 22 को देखेंगे। इसमें हमें तीन प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। इसमें हमें तीन प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है और गिरफ्तार गिरफ्तारी से संरक्षण के लिए इसमें स्वतंत्रता, इसमें तीन प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। तीन प्रकार की स्वतंत्रता स्वतंत्रता इसमें हमें तीन प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है जो गिरफ्तारी से, गिरफ गिरफ्तारी गिरफ्तारी से संरक्षण से संरक्षण संरक्षण ये दिया गया। अगर कोई व्यक्ति को गिरफ्तार करने से पहले, गिरफ्तारी जैसे देखिए गिरफ्तारी से पहले संरक्षण, अगर किसी व्यक्ति को पुलिस गिरफ्तार करने जाती है तो उसके उसके लिए उसे संरक्षण दिया गया है, गिरफ्तार से संरक्षण। और इसमें कहा गया है कि जब पुलिस मान लीजिए किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने गई तो उसे जाने से पहले व्यक्ति को कारण बना बताना पड़ेगा, मतलब व्यक्ति को कारण बताना पड़ेगा, कि किस लिए आपको गिरफ्तार किया जा रहा है। ये है अनुच्छेद 22 के तहत गिरफ्तारी से संरक्षण। एक बात ये कहा गया है कि व्यक्ति को कारण बताया जाएगा और 24 घंटे के अंदर उसे न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा। 24 घंटे के अंदर न्यायालय न्यायालय में न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा। और इसमें मान लीजिए अगर गिरफ्तार जिस दिन व्यक्ति हुआ और 24 घंटे के अंदर उसे न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा, लेकिन उसमें छुट्टी और अवकाश अवकाश का समय उसमें नहीं जोड़ा जाएगा और जो ट्रैवल में समय लगेगा ये 24 घंटे में ऐड नहीं होगा, ये है। और उसके बाद इसमें कहा गया है कि गिरफ्तार व्यक्ति जिसे गिरफ्तार गिरफ्तार किया गया है उसे मनपसंद का वकील रखने की स्वतंत्रता है। मतलब गिरफ्तार व्यक्ति अपने पसंद का वकील रख सकता है, ये उसके लिए स्वतंत्रता है कि वो अपने अपने पसंद का वकील रखने की उसे स्वतंत्रता दी गई है। उसके बाद हम देखेंगे, ये तो हम देख लिए संरक्षण है, गिरफ्तारी से संरक्षण है। और इसके बाद संरक्षण के बाद कुछ निवारण निवारण निवारक विरोध अधिनियम बनाए गए थे, जिसमें हम प्रमुख पांच नि, निवारण नि, क्या नाम है, निवारक विरोध अधिनियम को पढ़ेंगे। तो पहले आप निवारक विरोध अधिनियम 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 देखिए, ये निवारक विरोध अधिनियम इसलिए बनाया गया कि किसी व्यक्ति को, मान लीजिए इसमें तो संरक्षण है, लेकिन इसमें शक के आधार पर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता था और ना ही वकील, ना ही उसे वकील रखने के लिए स्वतंत्रता थी और ना ही उसे न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा। ये निवारक विरोध अधिनियम के तहत था। ये अपराध अपराध को रोकने के लिए बनाया गया था। ये है अपराध को रोकने के लिए ये अधिनियम अधिनियम बनाए गए थे। और पुलिस इसमें शक के आधार पर, पुलिस जो है शक के आधार पर किसी व्यक्ति के शक के आधार पर गिरफ्तार कर लेगी।
व्यक्ति को और बिना कारण बताए उसे गिरफ्तार करेगी, नहीं उसे कारण, बिना कारण बताए उसे गिरफ्तार करेगी। और ना ये निवारक मतलब इसको समझ लीजिए आप एक नज़रबंद कर देते हैं, और नज़रबंद होटल आवास कहीं भी हो सकता है, लेकिन उसे किसी व्यक्ति से मिलने नहीं दिया जाएगा। ये निवारक विरोध अधिनियम के तहत उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ये है। और इसमें गिरफ्तार इस तरह, जैसे ये मान लीजिए निवारक अधिनियम है और इसमें अपराध कर अपराध को रोकने के लिए बनाया गया था अधिनियम, ये अपराध को रोकने के लिए, मतलब कोई व्यक्ति अगर पुलिस को सूचना मिली कोई व्यक्ति अपराध करने वाला, उससे पहले उसे निवारक अधिनियम के तहत उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा बिना कारण बताए उसे। अब हम इसमें देखेंगे भारत में प्रमुख पाँच पाँच जो हैं लागू हैं। भारत में पाँच निवारक निवारक अधिनियम अधिनियम है। और इसमें हम देखेंगे पहला जो निवारक अधिनियम बना, निवारक विरोध अधिनियम, विरोध अधिनियम अधिनियम इसे बनाया गया 1950 में। किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता था उन्नीस सौ, इसे 1950 में बनाया गया है निवारक अधिनियम, निवारक विरोध अधिनियम। ये पहला अधिनियम था, किसी व्यक्ति को शक के आधार पर गिरफ्तार कर लिया जाता था, ये है निवारक अधिनियम। और इसे इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में इसे समाप्त कर दिया गया, उन्नीस सौ बहत्तर में समाप्त कर दिया गया, उन्नीस सौ बहत्तर में इसे समाप्त कर दिया गया। ये निवारक अधिनियम 1950 में बना और उन्नीस इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर तक इसे लागू रहा। इसके तहत व्यक्ति को एक वर्ष तक, मतलब तीन तीन महीने करके एक वर्ष तक निवारक निवारक विरोध अधिनियम मतलब नज़रबंद करके पुलिस उसे लगभग एक वर्ष तक रख सकती है बिना कारण बताए, एक वर्ष तक। ये हम पहला निवारक अधिनियम देख लिए। अब हम दूसरा देखते हैं। जो दूसरा है ये था आंतरिक सुरक्षा के लिए, देश के अंदर आंतरिक आंतरिक सुरक्षा अधिनियम इसे कहा गया, आंतरिक सुरक्षा अधिनियम, अधिनियम। देश के अंदर कोई आंतरिक सुरक्षा मामले में ये अधिनियम बनाया गया था और इसे इसे 1900 और इसे ही मीसा कहते हैं। ये जो है आंतरिक सुरक्षा अधिनियम, इसे ही मीसा कहते हैं, मीसा एक्ट से इसको जाना जाता है। और इसे 1971 में बनाया गया, 1971 में ये आंतरिक सुरक्षा अधिनियम बनाया गया और इसे इसका सबसे अधिक दुरुपयोग हुआ आतंक आतंकवादियों के द्वारा इसका बहुत ही अधिक दुरुपयोग हुआ, तो इसे हम लिख सकते हैं दुरुपयोग हुआ, इसके लिए दुरुपयोग हुआ इसका, इसका सबसे अधिक दुरुपयोग हुआ, इसलिए इसे और इसे इसके तहत आंतरिक सुरक्षा अधिनियम के तहत ग्यारह माह का नाम है इक्कीस माह तक, इक्कीस माह तक मतलब इक्कीस महीने तक किसी व्यक्ति को निवारक अधिनियम के तहत आंतरिक सुरक्षा अधिनियम मीसा उन्नीस सौ इकहत्तर में जिसे लाया गया, इसका सबसे अधिक दुरुपयोग भी हुआ है, लेकिन इक्कीस माह तक इसके तहत किसी व्यक्ति को निवारक अधिनियम निवारक विरोध अधिनियम के तहत उसे नज़रबंद रखा जा सकता है। ये हो गया आंतरिक सुरक्षा अधिनियम। और उसके बाद हम देखेंगे राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, तीसरा राष्ट्रीय राष्ट्रीय सुरक्षा सुरक्षा अधिनियम, राष्ट्रीय राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम जिसे हम रासुका कहते हैं। और इसे सांप्रदायिक और जातीय भड़काने के आरोप में ये नज, इसे इस, इसके तहत आपको नज़रबंद कर दिया जाएगा। इसे 1980 में लाया गया, 1980 में लाया गया, जिसे हम रासुका कहते हैं, इसे हम रासुका कहते हैं। और ये सबसे खतरनाक मान लीजिए राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, ये सबसे खतरनाक था, खतरनाक सबसे ये ये अधिनियम सबसे खतरनाक अधिनियम था, खतरनाक अधिनियम। एक मिनट फिर से, ये सबसे खतरनाक अधिनियम था। इसके तहत पुलिस इनकाउंटर भी कर देती थी, पुलिस इनकाउंटर। इसके तहत जो ये राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम है, इसके तहत पुलिस इनकाउंटर भी कर सकती थी, और ये वो वर्तमान में भी लागू है, ये जो है ये वर्तमान में लागू है, वर्तमान में इसे लागू किया गया राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 में जिसे बनाया गया। ये सांप्रदायिक और जातीय भड़काने के आरोप में किसी व्यक्ति को शक के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था, ये है। और चौथा हम देखेंगे, चौथा जो है ये, ये आतंकवाद विध्वंस गतिविधियों के तहत, जिसे हम पोटा कहते हैं, टाडा, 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 इसे यह सबसे कठोर अधिनियम था टाडा। यह एक कठोर, मान लीजिए एक कठोर अधिनियम था, यह सबसे कठोर अधिनियम था। और टाडा को 1985 में लाया गया है, इसे जो है 1985 में लाया गया, 1985 में, 1985 में लाया गया। और इसे आतंकवाद को रोकने के लिए लाया गया था। ये जो है इसे आतंकवादियों के लिए लाया गया था, आतंकवाद को रोकने के लिए, आतंकवादी, आतंकवादियों के लिए लाया गया था। और इसे 23 मई उन्नीस सौ पंचानवे में इसे समाप्त कर दिया गया, 23 मई उन्नीस सौ पंचानवे में समाप्त कर दिया गया ये टाडा को। और इसमें 180 दिन तक, 180 दिनों तक किसी व्यक्ति को टाडा अधिनियम के तहत किसी व्यक्ति को नज़रबंद रखा जा सकता है। उसके बाद हम टाडा देख लें, अब हम देखेंगे पोटा, पांचवा जो है पोटा, ये भी अधिनियम था, निवारक विरोध अधिनियम, और इसे 2001 में लाया गया, 2001 में लाया गया। इसके तहत भी 30 दिनों तक किसी भी व्यक्ति को नज़रबंद किया जा सकता है, 30 दिन तक। ये अधिनियम पोटा के तहत 2001 में लाया गया और इसके तहत 30 दिनों तक किसी व्यक्ति को किया जा सकता है। और इसे भी आतंकवादी के लिए लाया, आतंकवाद को रोकने के लिए, आतंकवादी, आतंकवाद को रोकने के लिए ये पोटा भी लाया गया और टाडा भी लाया गया। और इसे 2004 में समाप्त कर दिया गया, 2004 में समाप्त कर दिया गया। इस तरह हम अनुच्छेद 22 को देखे हैं तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं। अनुच्छेद 22 में देखें, इसमें तीन प्रकार की स्वतंत्रता है और ये गिरफ्तारी से संरक्षण के लिए स्वतंत्रता है। व्यक्ति को, अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया, उसे पहले तो कारण बताया जाएगा, फिर 24 घंटे के अंदर उसे न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा और व्यक्ति, जो व्यक्ति गिरफ्तार, जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है उसे अपने मनपसंद का वकील रखने की स्वतंत्रता है। ये अनुच्छेद 22 के तहत है। उसके बाद हम निवारक विरोध अधिनियम देखें, जो जिसे हम नज़रबंद कह सकते हैं, नज़रबंद, नज़रबंद अधिनियम, इसमें अपराध, इसे अपराधी के लिए नहीं लाया गया था। अपराध, कोई व्यक्ति अगर अपराध करने वाला है उसे अपराध को रोकने के लिए लाया गया। पुलिस शक के आधार पर और बिना कारण बताए किसी व्यक्ति को नज़रबंद कर सकती है, इसे हम नज़रबंद भी कर सकते हैं। उसके बाद हम देखें, इसमें हम पांच प्रकार के जो देखेंगे भारत में, इसमें पांच प्रकार के निवारक अधिनियम देखेंगे। निवारक अधिनियम विरोध अधिनियम 1950 में ये पहला आया और इसे इक्कीस दिस-, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर में इसे समाप्त कर दिया गया। इसके तहत किसी व्यक्ति को एक वर्ष तक तीन तीन माह करके किसी व्यक्ति को एक वर्ष तक नज़रबंद किया जा सकता है। उसके बाद हम देखें आंतरिक सुरक्षा अधिनियम मीसा, जो 1971 में लाया गया था और इसका बहुत ही अधिक दुरुपयोग हुआ, हुआ और 21 माह तक किसी व्यक्ति को नज़रबंद किया जा सकता था आंतरिक सुरक्षा अधिनियम के तहत। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 में आया, जिसे रासुका कहते हैं। यह सबसे खतरनाक था। इसके तहत पुलिस इनकाउंटर कर सकती है। यह वर्तमान में लागू भी है, ये रासुका राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम। उसके बाद टाडा हम देखें, टाडा सबसे कठोर था और इसे उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचासी में लाया गया, 1985 में लाया गया और इसके 180 दिनों तक किसी व्यक्ति को नज़रबंद किया जा सकता था। ये आतंकवादियों के लिए लाया गया। 21 मई उन्नीस सौ पंचानवे को इसे समाप्त कर दिया गया। फिर हम पोटा देखें, दो, 2001 में लाया गया, इसे 30 दिनों तक किसी व्यक्ति को नज़रबंद किया जा सकता था और 2004 में इसे समाप्त कर दिया गया। ये आतंकवादियों के लिए लाया गया। इस तरह हम मौलिक अधिकार के स्वतंत्रता, जो स्वतंत्रता था मौलिक अधिकार के प्रकार के बारे में हमने पहले देखा था, उसमें हम समानता का अधिकार पिछली वाली वीडियो में देखें। फिर उसके बाद हम स्वतंत्रता के अधिकार जो अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक है, तो हम 19 से लेकर 22 तक स्वतंत्रता के अधिनियम, स्वतंत्रता के अधिकार को हमने पढ़ लिया। तो इस तरह ये हमारा स्वतंत्रता का अधिनियम, स्वतंत्रता का अधिकार खत्म हुआ जो मौलिक अधिकार के तहत प्राप्त हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब।